Welcome back to my channel Manorama Kaushal kitchen. और आज मैं आप सभी लोगों के लिए सूजी का केक बनाने जा रही हूँ, जिसे आप बहुत ही आसानी से और सिंपल तरीके से बना सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसे तीन से चार दिनों के लिए स्टोर करके भी खा सकते हैं। और अगर आप सभी लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। इस केक को बनाने के लिए मैंने लिया है आधी कटोरी रिफाइंड, इसी कटोरी से दो कटोरी सूजी, एक कटोरी चीनी, कटे हुए काजू बादाम, एक कटोरी दही और बेकिंग सोडा। अब दही को डालकर इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगी। अब दही अच्छी तरह से फेंट गया है तो अब मैं इसमें डालूंगी टेस्ट के हिसाब से पिसी हुई चीनी। चीनी को मैंने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। अब इसे मिक्स करने के बाद डालूंगी दो कटोरी सूजी और इसे मिक्स करूंगी। अब इसे मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा दूध, ताकि इसका बैटर थोड़ा पतला हो जाए। और साथ में डालूंगी आधी कटोरी से थोड़ा कम रिफाइंड, इसको भी मिक्स करूंगी। अब सभी चीज़ें अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गई हैं। तो अब मैं इसमें डालूंगी कटे हुए काजू बादाम। आप चाहें तो इसमें टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं और इसे मिक्स करूंगी। साथ में डाले हैं छोटी इलायची के दाने, इससे इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब इसे मिक्स करने के बाद मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए प्लेट से ढककर रख दूंगी और पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि बैटर हल्का सा थिक हो गया है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर इसे थोड़ा पतला करूंगी। अब दूध को मिक्स करने के बाद इसमें डालूंगी एक पाउच इनो। इनो आप सबसे लास्ट में ही डालें जब आपको केक बनाना हो। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है।
और इस कंटेनर में इस पेपर के ऊपर ऑयल लगाकर इसमें सेट कर दिया है और डाला है बैटर को जमने के लिए। साथ में डाली हैं कटे हुए काजू बादाम गार्निशिंग के लिए। और कुछ देर पहले मैंने स्टीम होने से पहले इस स्टीमर में नमक डालकर पाँच मिनट के लिए फुल फ्लेम पर रख दिया था और अब मैंने केक को रख दिया है लगभग तीस मिनट के लिए। अब तीस मिनट के बाद मैंने इसके ढक्कन को हटाया है और आप देख सकते हैं कि अभी केक पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसे पाँच मिनट के लिए मैंने इसे फिर से ढक दिया था मीडियम फ्लेम पर। और अब आप देख सकते हैं कि केक बनकर तैयार है। तो अब मैं इसे स्टीमर से बाहर निकाल लूँगी और आधे घंटे के बाद मैं इसे एक प्लेट के ऊपर पलट लूँगी। अभी मैंने इस स्टैंड पर इसे पलट लिया है और इस तरह से इस पेपर को छुड़ाऊंगी। आप कंटेनर में या पेपर के ऊपर ऑयल लगाने के बाद सूखा मैदा छिड़क लें, इससे आपका आसानी से केक निकल आएगा। और आप देख सकते हैं कि ये केक देखने में कैसा लग रहा है। और अब इसे इस प्लेट के ऊपर पलट लेंगी। पाँच मिनट के लिए मैंने इसे फुल फ्लेम पर नमक गर्म होने के लिए रख दिया था और तीस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इस केक को बनाया है। और आप इसका कलर देख सकते हैं कि कैसा लग रहा है। और अब मैं इसे कट करूँगी। ये केक बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना है और खाने में टेस्टी भी, आप देख सकते हैं। तो अब मैंने इसे कट करके इस प्लेट में निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि इसकी किनारी कितनी अच्छी लग रही है। आप भी इस तरह से एक बार सूजी का केक बनाकर ज़रूर ट्राई करें।